Hello everyone, welcome to Rita Arora recipes. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ केसर पिस्ता बाइट्स, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है और इसे बनाना सिर्फ 10 मिनट का काम है, यानी आप सिर्फ 10 मिनट में ही घर पर रखे कुछ सामान से इसे तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फिर देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर 200 ml दूध लिया है, यानी एक कप से थोड़ा सा कम दूध है, क्योंकि मेरा जो कप है वो मेजरिंग कप वो 250 ml का है। और इसमें डाल देंगे और अब हम इसमें 150 ग्राम चीनी डाल देंगे। इन सभी का मेज़रमेंट्स कप के हिसाब से भी और ग्राम्स के हिसाब से भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। और अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच केसर वाला दूध डाल देंगे। गर्म दूध में थोड़ा सा केसर डालकर थोड़ी देर के लिए रख देंगे तो इस तरीके का वो थोड़ा सा येलोइश हो जाएगा और इसे केसर वाला दूध कहते हैं। और अब हम इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम हमने हाई रखा हुआ है और हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाला आने देंगे और हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। चीनी इस तरह से पहले से डालने से आप देखेंगे कि दूध का कलर एकदम चेंज हो जाता है, थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट या फिर हल्का सा कैरमल सा कलर हो जाता है। ये देखिए दूध का कलर एकदम चेंज हो चुका है और इसमें देखिए उबाला भी आ रहा है। तो अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर अब हम इसे पाँच मिनट के लिए उबलने देंगे। इस मिठाई को जैसे मैंने केसर पिस्ता फ्लेवर दिया है, उसी तरह से आप इसमें रोज़ फ्लेवर, गुलकंद फ्लेवर, किसी भी फ्लेवर में आप इसे बना सकते हैं। अब हम इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डाल देंगे, जो इसके टेस्ट को बहुत बढ़िया कर देगा। और साथ ही अब हम इसमें ऑरेंज फूड कलर डाल रहे हैं, थोड़ा सा दो से तीन ड्रॉप्स ही डाल रहे हैं। और ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो इसके बिना भी आप इसे बना सकते हैं। इस मिठाई को बनाना बहुत ही आसान है और जब ये बनकर तैयार होती है तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है, यानी एकदम सॉफ्ट, मॉइस्ट और बहुत ही ज़्यादा लाजवाब। और अगर आपके घर मेहमान आने वाले हों या किसी त्यौहार पर आप इसे सिर्फ 10 मिनट में ही बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब इस दूध को लो फ्लेम पर ही पाँच मिनट हो चुके हैं उबलते हुए, तो अब हम यहाँ पर 200 ग्राम डेसिकेटेड कोकोनट या जिसे नारियल का चूरा भी कहा जाता है, इसमें डाल देंगे। ये मार्केट में आपको इजीली मिल जाता है और इसे डालकर हम लो फ्लेम पर ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तकरीबन तीन से चार मिनट ही लगेंगे और आपको लगेगा कि ये देखिए एकदम से सारा इसने दूध एब्जॉर्ब कर लिया है। और आप चाहें तो इसकी जगह जो ताज़ा हरा नारियल होता है उसे भी आप यूज़ कर सकते हैं कद्दूकस करके। बस आप उसका जो ब्राउन पार्ट होता है उसे आप पहले से निकाल लें। और ये देखिए ये सारा अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच देसी घी और देसी घी डालकर हम अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर से हम इसे दो मिनट के लिए सिर्फ और पका लेंगे। देसी घी डालना इसमें ज़रूरी है। देसी घी इसमें बहुत ही रिचनेस तो देता ही है, साथ ही इस मिठाई में एक अलग से ग्लेस आ जाती है और काफ़ी सॉफ्ट और मॉइस्ट रहती है।
ये मिक्सचर तैयार हो चुका है। गैस का फ्लेम हम ऑफ़ कर देंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। और देखिए, जब ये मिक्सचर थोड़ा ठंडा हो गया है तो अब हम इसे इस तरह से दो भागों में बांट देंगे। आप चाहें तो इसे बराबर भागों में बांट सकते हैं या फिर जो फ्लेवर आपको ज़्यादा पसंद है उसका जो क्वांटिटी है वो आप ज़्यादा रख सकते हैं। इस तरह से देखिए, मैंने इसे दो भागों में बांट दिया है और अब हम इसके एक भाग में पिस्ता का फ्लेवर देंगे। पिस्ता का फ्लेवर देने के लिए मैंने यहाँ पर इसमें दो चम्मच कटे हुए पिस्ता डाल रही हूँ और साथ ही इसमें पिस्ता का कलर देने के लिए हम इसमें दो से तीन ड्रॉप से ग्रीन एडिबल फ़ूड कलर डाल रहे हैं और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वैसे पिस्ता का एसेंस भी आता है, अगर आप पिस्ता ना डालना चाहें तो आप पिस्ता का एसेंस भी डाल सकते हैं। और ये देखिए, हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसमें कितना प्यारा सा सी ग्रीन कलर आ चुका है। हमें इसे लाइट ही रखना है। और अब हम यहाँ पर एक इस तरीके का प्लास्टिक कंटेनर ले रहे हैं। आप कोई सा भी बॉक्स या फिर प्लेट में भी आप इसे जमा सकते हैं। और इसमें मैंने बटर पेपर लगाया है। आप चाहें तो फॉयल पेपर लगा सकते हैं या घर में कोई वाइट पेपर भी लगा सकते हैं। और अब हम इसके ऊपर ये सबसे पहले मैं ये केसर के फ्लेवर का ये सारा मिक्सचर इसमें डाल दूँगी और फिर हम इसे चम्मच से इस तरह से इवनली अच्छे से फैला देंगे। ये देखिए, हमने इसे इवनली अच्छे से फैला दिया है पूरा। और अब हम इसके ऊपर ये पिस्ता फ्लेवर का मिक्सचर डालेंगे। थोड़ा थोड़ा हम मिक्सचर पूरे इसमें डालेंगे। एक एक चम्मच करके ये मिक्सचर हमने इसमें पूरे में केसर वाले फ्लेवर के ऊपर डाल दिया है। और अब हम इसे ऊपर से हल्का हल्का प्रेस करते जाएंगे और इसे बिल्कुल अच्छे से सेट कर लेंगे। देखिए इस तरह से। देखिए, हमने इसे बिल्कुल इवनली और अच्छे से फैला दिया है। और अब हम इसे 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे सेट होने के लिए, या फिर आप इसे रूम टेम्परेचर पर भी रख सकते हैं। हमने सेट होने के लिए इसलिए रखा है क्योंकि अभी ये है काफ़ी सॉफ्ट और मॉइस्ट। अगर आप इसे काटेंगे तो इतना फाइन इसका जो शेप है वो नहीं आ पाएगी। और ये देखिए 10 मिनट हो चुके हैं तो अब हम इसे इस तरह से बाहर निकाल लेंगे। क्योंकि हमने इसे बटर पेपर में सेट किया है तो इसे निकालना बहुत आसान रहता है। और ये देखिए इसमें केसर पिस्ता की लेयर्स कितने अच्छे से सेट हो चुकी हैं। और अब हम इसे पीसेस में काट लेंगे। आप इसे छोटे या बड़े अपने मनपसंद किसी भी शेप्स में काट सकते हैं। और ये देखिए मैंने इन्हें बिल्कुल छोटे छोटे पीसेस में काटा है क्योंकि मैं इसे बाइट साइज़ बनाना चाहती हूँ। और साथ ही मैंने इसे चांदी के वर्क और साथ ही कटे हुए पिस्ता से गार्निश किया है। और लीजिए हमारी केसर पिस्ता बाइट्स बनके तैयार है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और देखने में आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है कि देखते ही खाने का दिल कर रहा है। और ये खाने में फ्रेंड्स वाकई में ही बहुत ज़्यादा टेस्टी है। मैं आपको ये तोड़कर दिखाती हूँ। देखिए अंदर से कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और मॉइस्ट है। तो फ्रेंड्स आप भी इस केसर पिस्ता बाइट्स को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल Rita Arora Recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नई वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही आप हमें फेसबुक और INSTAGRAM पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और नई नई recipes के लिए।